हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। आज लोग Jcert 8 class science का चैप्टर 14 का क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। चैप्टर 14 का नाम है ध्वनि। क्लियर है? तो वीडियो के साथ बने रहिए और कहीं भी दिक्कत होगी तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर। पहला नंबर देखिए, सही उत्तर चुनिए। क्लियर है? पहला का पहला, आवृत्ति का मात्रक है। ऑप्शन क मीटर, ऑप्शन ख सेकेंड, ऑप्शन ग हर्ट्ज, ऑप्शन घ मीटर प्रति सेकेंड। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ग नंबर हर्ट्ज। क्लियर है? आवृत्ति का मात्रक हर्ट्ज है। अब देखिए सेकेंड नंबर, सेकेंड नंबर का क्वेश्चन है, ध्वनि संचरित हो सकती है। ऑप्शन क केवल ठोस में, ऑप्शन ख केवल द्रवों में, ऑप्शन ग केवल वायु या गैसों में, ऑप्शन घ ठोसों, द्रवों तथा गैसों में। जिसका सही आंसर हो जाएगा घ नंबर, ठोसों, द्रवों एवं गैसों में। क्लियर है? फिर देखिए थ्री नंबर, थ्री नंबर का क्वेश्चन है, इनमें किसके आवाज की आवृत्ति सबसे अधिक है? ऑप्शन क छोटी बच्ची की, ऑप्शन ख छोटे बालक की, ऑप्शन ग महिला की, ऑप्शन घ पुरुष की। तो जैसे कि आप लोग को दिख रहा होगा टिक किया हुआ है क नंबर में छोटी बच्ची की आवाज की आवृत्ति सबसे अधिक होती है। क्लियर है? इसे नोट कर लीजिए, फिर और देखेंगे नेक्स्ट सेकेंड नंबर। अब देखिए दूसरा नंबर, निम्नांकित कथन सत्य है या असत्य, सही गलत है। क्लियर है? ए नंबर देखिए, किसी कंपित वस्तु के प्रति सेकेंड होने वाले कंपनों की संख्या को इसका आवर्तकाल कहते हैं, यह गलत है। क्लियर है? फिर देखिए बी नंबर, यदि कंपन का आयाम अधिक है तो ध्वनि मंद होती है, यह भी गलत है। क्लियर है? अब देखिए सी नंबर, ध्वनि निर्वात में संचरित नहीं हो सकती, यह बिल्कुल सही है। उसके बाद देखिए डी नंबर, कंपन की आवृत्ति जितनी कम होगी तारत्व उतना ही अधिक होगा, यह बिल्कुल गलत है। फिर देखिए ई नंबर, अप्रिय ध्वनि को संगीत कहते हैं, यह भी गलत है। फिर एफ नंबर, मानव के कानों के लिए श्रव्यता परास 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज है, यह बिल्कुल सही है। फिर देखिए जी नंबर, शोर प्रदूषण आंशिक श्रवण अशक्तता उत्पन्न कर सकता है, यह बिल्कुल सही है। क्लियर है? फिर देखिए एच नंबर, कंपन करने वाली वस्तु के अधिकतम विस्थापन को आयाम कहते हैं, यह सही है। क्लियर है? इसे नोट कर लीजिए। फिर हम लोग देखेंगे फिल इन द ब्लैंक्स।
थ्री नंबर देखिए, उचित शब्दों द्वारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क्लियर है? खाली स्थान को भरना है, तो खाली स्थान के बगल में मैंने लिखा हुआ है इधर, ठीक ना, खाली स्थान में जगह छोटा छोटा था तो वहां पर नहीं लिखा। फिर देखिए पहला नंबर, केवल कंपित वस्तु ही खाली स्थान उत्पन्न करती है, तो आंसर हो जाएगा केवल कंपित वस्तु ही ध्वनि उत्पन्न करती है। क्लियर है? फिर देखिए सेकंड नंबर, आयाम का मात्रक खाली स्थान है, तो आंसर हो जाएगा आयाम का मात्रक हर्ट्ज, जिसको कैपिटल एच और जेड से हम लोग डिनोट करते हैं। फिर देखिए थर्ड नंबर, किसी कंपायमान वस्तु द्वारा एक पूर्ण कंपन पूरा करने में लगे समय को खाली स्थान कहते हैं, तो आंसर हो जाएगा आवर्तकाल। क्लियर है? फिर देखिए फोर नंबर, प्रबलता कंपन के खाली स्थान से निर्धारित की जाती है, तो आंसर हो जाएगा आयाम। फिर देखिए पांचवा नंबर, अप्रिय ध्वनि को खाली स्थान कहते हैं, तो आंसर हो जाएगा अप्रिय ध्वनि को शोर कहते हैं। क्लियर है? फिर देखिए सिक्स नंबर, ध्वनि का संचरण खाली स्थान में नहीं होता है, तो आंसर हो जाएगा ध्वनि का संचरण निर्वात में नहीं होता है। फिर देखिए सातवां नंबर, बीस हजार हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति वाले ध्वनि को खाली स्थान कहते हैं, तो आंसर हो जाएगा बीस हजार हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति वाले ध्वनि को पराश्रव्य ध्वनि कहते हैं। क्लियर है? फिर देखिए आठवां नंबर, तीक्ष्ण ध्वनि की अपेक्षा मोटी ध्वनि का तारत्व खाली स्थान होता है, तो आंसर हो जाएगा तीक्ष्ण ध्वनि की अपेक्षा मोटी ध्वनि का तारत्व कम होता है। क्लियर है? इसे नोट कर लीजिए। उसके बाद हम देखेंगे next question answer. Four number का क्वेश्चन देखिए, यदि कंपित वस्तु पाँच सेकेंड में पचास बार कंपन करती है तो इसका आवर्तकाल तथा आवृत्ति ज्ञात करें। क्लियर है? तो देखिए दोलन की संख्या बराबर हो जाएगा पचास, समय है पाँच सेकेंड और आवर्तकाल मतलब समय निकालना है, क्वेश्चन मार्क। जैसे मैंने यहाँ पर डिस्प्ले किया है, आप लोग को भी सेम इसी तरह लिखना है। फिर देखिए पचास दोलन को पूरा करने में लिया गया समय बराबर पाँच सेकेंड, एक दोलन को पूरा करने में लिया गया समय बराबर हो जाएगा पाँच बटे पचास बराबर जीरो दशमलव एक सेकेंड। क्लियर है? अब देखिए आवृत्ति, पाँच सेकेंड में दोलन की संख्या पचास, एक सेकेंड में दोलन की संख्या पचास बटे पाँच बराबर दस हर्ट्ज। क्लियर है? तो आवृत्ति हो जाएगा हमारा दस हर्ट्ज। फिर देखिए अतः आवर्तकाल बराबर जीरो दशमलव वन सेकेंड, फिर आवृत्ति बराबर दस हर्ट्ज। क्लियर है? इसे नोट कर लीजिए। उसके बाद हम देखेंगे फाइव नंबर का क्वेश्चन आंसर।
फाइव नंबर का क्वेश्चन है, एक मच्छर अपने पंख को 400 कंपन प्रति सेकंड की औसत दर से कंपित करके ध्वनि उत्पन्न करता है। कंपन का आवर्तकाल ज्ञात करें, ठीक ना, इसमें भी समय ज्ञात करना है। तो देखिए 400 दोलन को पूरा करने में लिया गया समय बराबर एक सेकेंड है, तो हो जाएगा एक दोलन को पूरा करने में लिया गया समय बराबर एक बटे चार सौ बराबर जीरो दशमलव जीरो जीरो दो पाँच सेकेंड। क्लियर है? अतः आवर्तकाल बराबर हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो जीरो दो पाँच सेकेंड। क्लियर है? इसे नोट कर लीजिए। उसके बाद हम देखेंगे next six number. Six number का क्वेश्चन देखिए, शोर तथा संगीत में क्या अंतर है? क्या कभी संगीत शोर बन सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा शोर। देखिए, अनियमित कंपनों से उत्पन्न होने वाली अप्रिय ध्वनि शोर कहलाती है। उदाहरण के लिए कक्षा में सभी बच्चों के तेज तेज बोलने से, हथौड़ा चलाने से। क्लियर है? और देखिए संगीत नियमित कंपनों से उत्पन्न प्रिय लगने वाली सुस्वर ध्वनि को संगीत कहते हैं। क्लियर है? जैसे गिटार के तार से उत्पन्न ध्वनि। यदि संगीत बहुत अधिक तेज तीखी ध्वनि का हो तो वह शोर का रूप धारण कर लेता है। क्लियर है? इसे नोट कर लीजिए। उसके बाद हम देखेंगे सेवन नंबर। सेवन नंबर का क्वेश्चन है, मानव वाक यंत्र का चित्र बनाएं तथा इसके कार्य की व्याख्या करें। क्लियर है? तो देखिए यहाँ पर जो डायग्राम दिख रहा है आपको यही है मानव वाक यंत्र, इसे ड्रॉ कर लीजिए। फिर देखिए नीचे वाक यंत्र के कार्य करने की विधि। क्लियर है? मानवों में ध्वनि वाक यंत्र अथवा द्वारा उत्पन्न होती है। शरीर का यह भाग वाक यंत्र कहलाता है। यह श्वसन नली के ऊपरी सिरे पर होता है। वाक यंत्र या कंठ के आर पार दो वाक तंतु इस प्रकार तानित होते हैं कि उनके बीच में वायु के निकलने के लिए एक संकीर्ण झिरी बनी होती है। जब फेफड़े वायु को बलपूर्वक झिरी से बाहर निकालते हैं तो वाकतंतु कंपित होते हैं, जिससे ध्वनि उत्पन्न होती है। वाक तंतुओं से जुड़ी मांसपेशियां तंतुओं को तना हुआ या ढीला कर सकती है। जब वाक तंतु तने हुए और पतले हैं तब वाक ध्वनि का प्रकार या उसकी गुणवत्ता उस वाक ध्वनि से भिन्न होती है जब वाक तंतु ढीले और मोटे होते हैं। क्लियर है? इसे नोट कर लीजिए। उसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आंसर। नेक्स्ट एट नंबर का क्वेश्चन देखिए, अपने वातावरण में शोर प्रदूषण के स्रोतों की सूची बनाएं। कौन कौन सा स्रोत है जिससे शोर प्रदूषण होता है? क्लियर है? तो चलिए देखते हैं आंसर। शोर प्रदूषण के कुछ मुख्य स्रोत। पहला नंबर वाहनों की ध्वनियां। क्लियर है? सेकंड नंबर विस्फोटक जिसमें फटाकों का फटना भी शामिल है। फिर तीसरा नंबर मशीनों से उत्पन्न ध्वनि। फिर चौथा नंबर लाउड स्पीकर से उत्पन्न ध्वनि। क्लियर है? फिर पांचवा नंबर ऊंची आवाज में चलाए गए टेलीविजन या ट्रांजिस्टर रेडियो के कारण उत्पन्न ध्वनि। क्लियर है? फिर देखिए छठा नंबर रसोई घर के कुछ उपकरणों द्वारा उत्पन्न ध्वनि। फिर देखिए सातवां नंबर कूलर, वातानुकूलक आदि से उत्पन्न ध्वनि। क्लियर है? ये सब है शोर प्रदूषण का स्रोत। इसे नोट कर लीजिए। उसके बाद हम देखेंगे नाइन नंबर। नाइन नंबर देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप मेरे चैनल को HDS TUTORIAL को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन चली जाए। अब वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करें। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग अब नाइन नंबर की ओर। नाइन नंबर का क्वेश्चन है, ध्वनि संचरण के लिए माध्यम आवश्यक है। एक प्रयोग का वर्णन कर इस कथन की पुष्टि करें। क्लियर है? तो चलिए आंसर देखते हैं। खिलौना टेलीफोन वाला प्रयोग। क्लियर है? पहला नंबर, प्लास्टिक का चाय पीने वाला दो कप लेते हैं। दूसरा, इसके बीच में छोटा छिद्र बनाते हैं। तीसरा, लगभग दस मीटर लंबा धागा लेते हैं। चौथा, धागे से दोनों छोर को बाहर से छिद्र में घुसाते हैं। फिर पांचवा, धागे के छोर पर एक पतले पिन को बांधते हैं जिससे धागा निकल ना सके। फिर छठा, दो छात्रों को धागे के एक दूसरे छोर पर कप लेकर खड़ा होने को कहते हैं। सातवां, धागा को तना हुआ रखते हैं। आठवां, एक छात्र को कप में धीरे से बोलने को कहते हैं और दूसरे को कप को कान में लगाकर सुनने को कहते हैं। क्लियर है?
फिर नौ नंबर देखिए, हम पाते हैं कि एक छात्र की ध्वनि दूसरा छात्र आसानी से सुन लेता है। क्लियर है? इससे निष्कर्ष निकलता है कि ध्वनि संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। ये एक मैं एक डायग्राम यहाँ पर दिखा रहा हूँ, कुछ इस तरीके से प्रयोग यहाँ पर हो रहा है। क्लियर है? अब देखिए दस नंबर, दस नंबर का क्वेश्चन है, आयाम, आवर्तकाल एवं आवृत्ति को परिभाषित करें एवं इनके मात्रक लिखें। तो आंसर हो जाएगा आयाम, कंपन करती वस्तु के माध्य स्थिति से अधिकतम विस्थापन को आयाम कहते हैं। इसका एसआई मात्रक मीटर है। क्लियर है? फिर देखिए आवर्तकाल, कंपन करती वस्तु को एक पूर्ण कंपन करने में लगे समय को आवर्तकाल कहते हैं। इसका एसआई मात्रक सेकेंड है। क्लियर है? फिर देखिए आवृत्ति, कंपन करती वस्तु के द्वारा प्रति सेकेंड पूर्ण कंपन की संख्या को आवृत्ति कहते हैं। इसका एसआई मात्रक हर्ट्ज है। क्लियर है? इसे नोट कर लीजिए। उसके बाद हम देखेंगे इलेवन नंबर। इलेवन नंबर का क्वेश्चन है, आकाश में तड़ित पहले दिखाई देती है जबकि मेघ गर्जन बाद में सुनाई देती है, क्या आप इसकी व्याख्या कर सकते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा, आकाश में तड़ित तथा मेघ गर्जन की घटना एक समय पर तथा हमसे समान दूरी पर घटित होती है। हमें तड़ित पहले दिखाई देती है जबकि मेघ गर्जन बाद में सुनाई देती है, क्योंकि तड़ित की चमक की चाल तीन गुना दस का घात आठ मीटर प्रति सेकेंड, गर्जन की चाल तीन सौ बत्तीस मीटर प्रति सेकेंड से बहुत अधिक होती है। इसीलिए समान दूरी पर घटित होने पर भी चमक हमें पहले दिखाई देती है और गर्जन बाद में सुनाई देती है। क्लियर है? इसे नोट कर लीजिए। उसके बाद हम देखेंगे ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन आंसर। ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन है, अंतरिक्ष यात्री एक दूसरे की आवाज को चांद पर नहीं सुन पाते हैं, क्यों? तो इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि चांद पर न कोई हवा है और न कोई वायुमंडल है। चांद की सतह पर खाली जगह है, ध्वनि का संचरण नहीं हो पाता है, क्योंकि ध्वनि के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। ध्वनि निर्वात में संचरण नहीं होता है, इसीलिए अंतरिक्ष यात्री एक दूसरे की आवाज़ को चांद पर नहीं सुन पाते हैं। क्लियर है? इसे नोट कर लीजिए। Thank you for watching my video.